हलो गाईज रिबॉन एज विलेन के 157 एपिसोड में आप सभी का वेलकम और आप लोग मेरी वीडियो को देखने के लिया है इसके लिए भी आपका बहुत बहुत शुक्रिया और जिन्नों ने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक किया था आप सब का भ यह पੇन जी जी जदधि यहां पर खुब नहीं सारे बच्चे और उस शौप में से आवाज आ रही होती है यह कुझे ऐसींबखे रलेलो उसके कहने के साथ में दिखाते हैं जो बच्चे अपने होते हैं वहां पर तूट पड़े होते हैं परी तरह से और तभी बच्चे आपस में चिलाते हुए कहते हैं मिस मुझे एक मीठी ब्रेट चाहिए दूसरा कहता है मैं भी मुझे दो चाहिए और तीसरा कहता है मिले को मिले को भी चाहिए उन बच्चों को ऐसे चिलाते हुए देखे जो मिस होती बहुत अदा खुश हो जाती है और तभी कहती है अच्छा अच्छा ठीक है तोलोचा रुप जाओ मैं तुम लोग को ब्रेट बारी-बारी देती हूं और दोस्तों मुझे आप लोग बताईए यह जो मिस है इसका नाम कौन बताएगा यह हमारे पुराने एपिसोड में भी आ चुकी बहुत होट और सेक्सी दिखाई गई थी और दोस्तों कमेंट में जरूर इसका नाम बताईएगा जब बच्चे वहां पर ब्रेट ले लेते हैं तब ही मिस चिला के कहती है जाओ शिराओ और ब्रेट लेके आओ यहां पर ब्रेट खतम हो गई है उस मिस के यह कहते ही वह जो आदमी होता है वह वहा हाँ हाँ मैं बस आ गया उसको इतने दा खुश देखके जो मिस होती है वो भी स्माइल करने लगती वो भी खुश हो जाती है फिर दोस्तों हमारा सीन शिफ्ट होके अपने चैन वुजिन पर आ जाता है और तभी वहां पर जेट की को कोई उचालते हुए कहता है आपके कहन क смотреть मैं करने के साथ में जिएन ऊसकी को गूर के देखते हुए अपने मन में सोचता है क्या इस खेल में सच मैं ऐसी जगा थी लेकिन जब मैं ध्यान नहीं दे रहा था तो किसी ने इसे पहले खोल दिया था जब they इस की के बारे में सोची ही रहा होता है तभी दिखाते हैं बाई जॉकिंग को बाई जॉकिंग वहां पे एक पानी का टब लेके आगे बढ़ते हुए कहती है अरे तुम बेफकूफ इतना दादा वहां पे मत बैठो तुम आलसी आदमी मेरी मदद करो यहां के बाई मुझे अपने दिमाग का यूज करना होता है बाई जॉकिंग प्लीज मेरे को संभाल लो मैं बहुत धक चुका हूं और तभी हमको दिखाया जाता है बाई जॉकिंग तप लेके पानी का आगे बढ़के जारी होती है वो अपने ग्रीट एल्डर के पास गई होती है जिसमे फिर जो बाई जॉकिंग ने टप लाके रखा होता है उस टप में एक कपड़े को भीगोते हैं और उस कपड़े को भीगोने के साथ में अपने फेस पे जितना पसीना आ रहा होता है उसको पोच्टे हुए अपने मन में सोचते हैं जबकि एल्डर लियाओ की बाहरी चूट वाले बंदे के बारे में सोचते हैं उसने डार्ट शेटो एस्सेशन के सभी पीछा करने वालों को मारने के लिए अपनी पावर का यूज किया और उसके पास इतनी अनमोल और कीमती पिल भी है जिसने के एल्डर लियाओ को वहां पे गंबीर हाला से थोड़ा सही कर दिया वो यह सोची रहे होते हैं और सोचते हुए चैन वुजिन के तरफ देख रहे होते हैं और दोस्तों हमको दिखाया जाता है चैन वुजिन को चैन वुजिन तो अपनी नाक में उंगली डाल के घुमा रहा होता है मझे से फिर ग्रेंट फाइदर उसको देखने के साथ महीं उस तॉलिय से फिर से अपना फेस पोशन ही लगते हैं पसीना जून कर निकल रहा होता है और तभी अपने मन में सोचते हैं उसका भविश्य सच में बहुत ज़्यादा ही उज्वल है लेकिन उसकी हरकते ये तो बिलकुन विकार हैं उन दोनों एल्डर्स को ऐसे हील करते चैन वुजिन बहुत ज़्यादा बोर हो जाता है और तभी जमाई लेते हुए कहता है क्यूंकि हमने इस बारे में पुरी तरह से बात कर लिए और हम कल सुभा सुभा ही स्प्रिंग की खोज में यहां से जाएंगे मैं वापस जाओंगा और अपने आखें बंद कर लूंग और तभी चैन वुजिन कहता है मेरे साथ रूम में वापस आओ जब उसने ये बात बोली होती दोस्तों तभी दिखाते हैं जो एल्डर होते हैं उसकी ये बास सुनने के बात में इक्तम शौकड हो जाते हैं उनकी आंखे तो एक्तम शौट के मौरे बाहर निकल आती है क्यो गुंसा एकदम हाई पाउच जाता है और ऑप बाइजो के चैन वुजिन के गाल पे एक सोड़दार घुंशा मारत oval और जिक नजाता और गुंशा मारने के साथ भाइजा कि यह चैन वुजिन और यह थे dunno जिफ्ट होने के साथ में रात का सीन में आ जाता है जहां पे चैन वुजिन और वो लोग रुके होते हैं वहीं कार सीन दिखाते हैं चैन वुजिन रात के अंधेरे में धीरे से चुप़े से अपने हाउस से बाहर निकल के जाने की कोशिश कर रहा होता है और वहां से निकलते वहां पे फांते हुए उस जगह से जाते हुए अपने मन में सोचता है अगर ऐसा नहीं होता वर्ना अगर वेव ठीक मेरे उपर हूं तो मैं निश्चित रूप से आज रात को कदम नहीं उठा सकता था और दोस्तों ऐसी ही वो अपने मन में सोचते हुए आगी की और बढ़त चैन वुजिन ने अपने अर्थ एलिमेंट को यूज करते हुए उस ब्रोकेन मों सेट की लड़की को वहां पर कैत कर दिया होता है फिर चैन वुजिन उस लड़की के पास पहुंच के अपने हाथ में एक लकडी से उसके गाल पर टेच करते हुए कहता है हेई पागल जाओ अभी तक क्यों सो रही हो फिर कहता है अगर आप अपने बाहदूर और चलाक सेक्ट के लीडर के पास लोटना चाहती है तो इस तरह से मरने का नाटक करना बंद करो चैन वुजिन ये कहते हुए हमें दिखाया जाता है चैन वुजिन इतना अधा शैतान होता है दोस् इसी डंटी से खुझली करना स्टार्ट कर देता है और खुझली करते हुए कहता है तुम क्या कर रही हो तुम मेरा सामना करो फिर मुझे तुम ऐसा करने के लिए मजबूर कर रही हो और हमें दिखाया जाता है ऐसा करने के कारण उस लड़की को भी गुसा आ रहा होता है ज और अपनी आखे खोलने के साथ में गुस्से में दूसरी तरफ देखने लगती है और चैन वोजिन से कहती है तुम मुझे मार डालो मैं ब्रोकेन मून सेक्ट के साथ कभी विश्वाजगात नहीं करूंगी और चैन विजिन उसके सामने खड़े हो कि उसको निहार रहा होता है उसकी ये बात सुनने के बात में चैन वोजिन अपने फेस पे हाथ फेड़ते हुए कहता है ओहो चलो ठीक है हम देखते हैं ये तो अटूट मिष्ठा है अपने सेक्ट लीडर के प्रती और ये कहने के साथ में चैन वोजिन एकड़म सा क्रीपी सा फेस बना लेता है और में डर नहीं लगता है कि मैं यहां क्या कर सकता हूँ हाँ तुम बिल्कुन सही हो मैं वही करूंगा और फिर ये और ये करने में बहुत मजा आएगा अगर आपको वीडियो देखने में दोस्तों पसंद आई है तो प्लीज गाइस मेरा सपोर्ट करियेगा और जल्दी सजल्दी मेरे 5K कम्प्लीट करा दिजे और इसी के साथ हम लोग दूटे हैं नेफ्स अपिसोड में थैंकियो फॉर वाचिंग मा वीडियो लब यॉड़ झाल